गुरुदेव, एक प्रश्न जनकपुरी से आए हैं, श्री जनक राज जी, आपने पूछा है कि प्रायः जितने भी अवतार हुए भारतवर्ष में वो राज परिवार में ही क्यों हुए? रामचंद्र जी, कृष्णचंद्र जी, बुद्ध, महावीर सभी राजा के परिवार में ही हुए, कोई गरीब दीन भक्त अवतार के रूप में नहीं आए, ऐसा क्यों है?
बहुत सोचने वाली बात नहीं है। समृद्धि के शिखर पर पहुंचकर वहां से परम समृद्धि की ओर जाना, क्योंकि ज्यादातर लोगों की एक ही दृष्टि होती है, अमीर हो जाएं, राजमहल में पहुंच जाएं। राजमहल के बाद भी कुछ हो सकता है। अगर इसको जानना है तो बुद्ध को जानिए। राजमहल में पहुंचने के बाद भी अगर कुछ हो सकता है तो महावीर स्वामी को देखिए, जो समृद्धि के शिखर पर बैठने के बाद ये कहते हैं यहाँ कुछ भी नहीं है, जो कुछ है वो अपने आनंद में है, शांति में है, संपूर्णता में है। इसलिए उन्होंने राजमहल से राजमार्ग नहीं पकड़ा, जंगल का मार्ग पकड़ा। बुद्ध से जब पूछा गया कि समाधि में क्या पाया आपने, उन्होंने कहा कुछ भी नहीं, खोया ही खोया है। क्या खोया? फालतूपन। जो जिंदगी में फालतू था वो खो दिया, और जो कीमती था वो प्राप्त कर लिया, वो बचा लिया। इसलिए अगर आप ये जानना चाहते हैं कि भगवान राम महलों में थे, महलों से वन में चले गए, उनके चेहरे पर कोई शिकन थी, राजमहल में राजगद्दी पर बैठते हुए या वन की तरफ जाते हुए, कहीं भी रहे, एक ही दृष्टि कि तुम्हारे उठने बैठने से ऊंची गद्दी पर बैठ जाओ या घास पर, राजमहल में बैठ जाओ या झोंपड़ी में, तुम्हारे उठने बैठने से तुम्हारे अंदर दीनता नहीं आनी चाहिए। राजमहल तुम्हें दीनहीनता से ऊपर उठा दे और जंगल तुम्हें दीनहीन कर दे, तुम्हारी समृद्धि तुम्हारे अंदर रहनी चाहिए। राम जी ने दर्शा दिया। ज्यादातर लोग एक ही लक्ष्य प्राप्त कर रहे हैं, पैसा, समृद्धि, धन दौलत, जमीन जायदाद, राजमहल। सारे अवतार यहां से शुरुआत करते हैं कि समृद्धि के शिखर से आगे जो है वो ज्यादा कीमती है, वो है आनंद का मार्ग, शांति का मार्ग। इसलिए वो वहीं से शुरुआत करते हैं जहां हम अंत करते हैं। हमारी सारी यात्रा चलते चलते धन के शिखर तक पहुंचने तक समाप्त हो जाती है। और वहां यात्रा धन से धर्म, धन से धन्यता, धन्यता से परम अहोभाव, आनंद का भाव, उसे प्राप्त कर लेना। इसलिए ये ध्यान रख लेना, ये प्रतीक रूप में ही नहीं, ये सोची समझी एक विधि है कि समृद्धि के शिखर पर कृष्ण भगवान सोने की नगरी बनाए और तप कहां कर रहे हैं जाकर? वन में। वहां जाकर नहीं सोते हैं। फर्क नहीं पड़ता कि राजमहल में और जंगल में कोई फर्क है। फर्क अंदर पड़ना चाहिए। अगर आपके अंदर आनंद है तो राजमहल में और जंगल में कोई फर्क नहीं पड़ जाता। ये हमारी सोच है। इसलिए जब आपने पूछा है तो आपकी सोच अच्छी है, आप पूछना चाहते हैं। आप ये भी पूछ सकते हैं कि सारे तीर्थंकर या अवतार, तीर्थंकर तीर्थ, तीर्थ मेकर, ये तीर्थ बनाने वाले लोग थे, या अवतार अवतरित हुए दिव्यता लेकर। सभी तो गृहस्थ हुए, ज्यादातर सब गृहस्थ हैं। ब्रह्मचारी रहते तो ज्यादा अच्छा था। हनुमान जी संपूर्ण अवतार नहीं है, वो ब्रह्मचारी हैं। तो ये भी एक प्रश्न हो सकता है। और पूछने वालों का क्या जाता है, वो तो कुछ भी पूछ लेते हैं, वो तो किसी भी तरह से प्रश्न करते हैं। और पहले से अगर सोच समझ के प्रश्न करें या बता के करें, फिर वो ऐसा स्वाभाविक उत्तर भी नहीं आएगा, ये तो अनायास ही आता है। अब मैं विश्वविद्यालय के प्रांगण में बात कर रहा हूं और लड़का खड़ा होता और ये कहता है, एक बात बताइए, क्योंकि बात कर्मों की चल रही थी, अगर मैं एक किलो घी चुराऊं, दंड बैठक रोज लगाऊं, दौड़ भी लगाऊं और घी भी नियम से खाऊं, ताकत देगा या नहीं? चोरी का है, चोरी का घी तो ताकत देना चाहिए। और वो ये पूछने के बाद पीछे अपने दोस्तों की तरफ देख रहा है और दोस्त भी बहुत आनंद में है, जमा के सवाल किया है। और मैंने कहा घी तो ताकत देगा ही देगा। बोले फिर चोरी? वो तो चोरी का है, चोरी वाले को तो ताकत नहीं देनी चाहिए, जो ठीक से कमा के घी लाए हो वही तो ताकत देगा। और मैंने कहा ताकत तो वो देगा, घी अपना काम करेगा, लेकिन जो चोरी करके आपने कमाया तो चोरी वाले आदत को भी ताकत देगा, इतनी कि अभी आप थोड़े छोटे चोर हो, कल बड़े बनोगे, तिहाड़ जेल तक बैठोगे जाके, वहां तक पहुंचना होगा, उसे जरूर याद रख लेना।